यहां पर रिच पळू है वह तो टोटल आप देख सकते हैं विविंग कॉंसेप्ट है लेकिन जहां मैं बॉड़ी की बात करूं साडी की तो यह देखें इसके अंदर आपको एम्रॉडरी कॉंसेट मिल रहा है जरी की एम्रॉडरी यह जो बूटिया बनी है यह एम्रॉडरी है इवन इसमें आपको हैंडवर्ग मिल रहा है यह देखे स्टोन जो है हाथों से लगाए गए काफी खुबसूरत से लग रहे हैं सबके लिए बहुत अच्छी फासलेटी जो है तो हैंडे आप की कंपनी Ohm TJ fashion में बात करूँ Ohm TJ fashion की तो यहां पर आपको एक चछफ के नीचे टोटल विराइटी इस आपके बजन्स के पॉपल से मिल जाती है यानि अगर है आप बयापार करना चाहते हैं और आपको कपड़े का व्यापार करना है, तो आप यहां से बेजीचक जूड सकते हैं, क्योंकि यहां पर आप अपने पैसे के बदले पैसा ही ले जाते हैं, यानि जो प्रॉडक्ट आप लेके जाते हैं, उनमें आप जो है कई गुना बरोतरी के साथ में प्रॉफिट कमा सक तो जैसे आज मैं वीडियो को बनाने वाली हूँ आपके लिए स्पेशल सिल्क साडियों का, क्योंकि सिल्की रेंच ना, अभी फैस्टिबल में डिमांड रहे गी, लेकिन फैस्टिबल के बाद जो सादियों की सीज़न आने वाली है, उनमें भी ओन डिमांड रहेंगी ही, तो स्टार्ट करते हैं वीडियो फोस कलेक्शन से यह देखें, बहुत ही प्यारा रिच पल्लू के साथ यह concept आपको मिल जाएगा, अब इसमें आप ध्यान से देखिए, नॉर्मल साडी नहीं है दोस्तों, यहाँ पर रिच पल्लू जो है, वो तो टोटल आप देख सकते हैं, वीविंग कॉंसेप्ट है, लेकिन जहां मैं बॉडि की बात करूओ, साडी की तो यह देखें, इसके अंदर आपको एम्रोडरी कॉंसेप्ट मिल रहा है, यह जरी की अम्रोडरी है, जो बूटिया बनी है, यह एम्रोडरी है, इवन इसमें आपको हैंडवर्ग मिल रहा है, यह देखिए, स्टोन जो है, हाथों से लगाए गए, काफी खुबसूरत से लग रहे हैं, अब बात करूं साडी के लुक की, पट की, क्वालिटी की, तो लुक आपको पता ही चल रहा है कि इतना खुबसूरत सा है, कट आपको प्रॉपर छेत तिसका आएगा, और बात करूं क क्वालिटी की, तो उसके लिए आप बेफिक्र रहे है, माल बेचने में फोकस कीजिए, क्वालिटी में कहीं सिकायत नहीं आएगी, अब यह देखिए, इस वराइटी के बात करूं तो यह शांदार सा कॉंसेप्ट आपको यहाँ पर मिल रहा है, मीनाकारी वर्प के साथ मे जिसके अंदर आपको जो है रिच पल्लू मिल जाता है, और बात करूं बॉड़ी की तो आप देख सकते हैं, छोटी छोटी बूटियों से, फुल बॉड़ी में बहुत ही खुबसरत सा यहाँ पर डिजाइन किया गया है, और जैसे मैंने मीनाकारी वर्प बोला, तो आप द करनी है, तो आप सिंगल सारी तो ले ही नहीं सकते हैं, हाँ, आपको सूरत आना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर ओनलाइन ओर भी नहीं लिया जाता, टोटल काम ट्रांसपरेंसी का होता है, जो दिखाते हैं, वो देते हैं, आखों के सामने देते हैं, और सबसे बड़ी बा होती प्यारी प्यारी रेंज मिलने वाली है, और केटलोग की रेंज जो यहाँ पर बनाई गई है, वो आपको 4, 5, 6, 7, 8 तक साड़ियों की रेंज जो है केटलोग के अंदर आपको यहाँ पर मिलेगी, अब आप सोच रहोंगे कि मैदम आप पूरी साड़ी ओपन क्यों नह कर जाएगा, फिर से इनने मसेन में भीजा जाएगा, फिर से चरक होगी और फिर से यह रैडी हो के आएगी, तो मैं कहूंगे कि यह चीज आपके लिए भी फायदे मंदा, गर मैं उपन नहीं कर रहे हूं, तो आप भी इसी तरीके से अपने कस्टमर को कस्टमाइज करें, अपना व्यापार करें, कैटलोग की रिंज की बात करों या फिर अधर कोई भी आप ऐसे कॉंसेट परचेस करते हैं, तो हर एक कॉंसेट के अंदर आपको कैटलोग पिक्चर जो है, वो प्रवाइट की जाएगी, कैटलोग पिक्चर मिल जाएगी, जिससे क्या होगा कि अपनी ब्रेंडिंग कर सकते हैं, तो आप देख सकते हैं, आपको टोटल ब्रेंडिंग के साथ में कॉंसेट मिल जाएगे, बात करो, डिजाइन कलेक्शन की, तो अनलिमिटेड दोस्तों, यहाँ पर मिलेगा, अब मैं आपको एक्चे बता देते हूँ, कि आपको जैसे मैं आपको बहुत पॉफेक्टली मिल जाती है, एक बहुत ख्याल रखा जाता है, कि प्रॉडट्क आपका सेफ रहे, अच्छा रहे, लॉंग टाम तक आपके कस्टमर के पास भी वह बहतरिन तरीके से रहे, और बात करो यहाँ पर के रिंग की तो बहुत बहुत पॉफेक्टल आपको दिखाती हूं में, चार साड़ी, पास साड़ी, ऐसे केटलोग की रिंग बनती है, कुछ इस तरीके से आपको यहां मिल जाती है, वित केटलोग पिच्चर के साथ, केटलोग बुक के साथ, यह देखिए, पैकेजिंग है, जो बॉक्स वाली है, काफर शानदार है, तो ऐसी वेराइटी कलेक्शन चाहिए, तो आजाएए, सूरत क्योंकि हम चाहेंगे कि आपकी रूबरू मुलाकात हो, और आप आखों के सामने देख के अपना माल लेके जाएं, और सबसे बढ़ी बात है पता है दोस्तो, आप माल जो है, आप उन हैं पैकिंग करवा के ले यही जरूर बताईएगा किस जगह से बैठ कर आप यह वीडियो देख रहे हैं, और आप जो है यहां से कब जोडने वाले हैं, आपको मैं बता देती हूं कि लाइक जरूर कीजेगा, क्योंकि बहुत इंतजार रहता है, बड़ी महनत लगती है, आपके लिए एक वीडियो आपको शेर करते रहिएगा, ताकि हर एक वापारी सही जगह पहुच पाए, तो मैं लेके आओंगे आपके लिए नए कलेक्शन के साथ नया वीडियो, तब तक के लिए धन्यवाद,